हेलो दोस्तों, मैं अशोक आपका स्वागत करता हूं मेरे चैनल Transport Adda पर। तो दोस्तों कैसे हैं आप? दोस्तों आज की जो ट्रांसपोर्ट न्यूज़ है कि battery के बिना ही इलेक्ट्रिक टू व्हीलर और थ्री व्हीलर का रजिस्ट्रेशन आप करवा सकेंगे। तो पूरी डिटेल में मैं न्यूज़ बताऊंगा दोस्तों। आइए जानते हैं क्या है पूरी न्यूज़। हाँ जी दोस्तों, इलेक्ट्रिक टू व्हीलर और थ्री व्हीलर वाहनों की बिक्री और रजिस्ट्रेशन बिना battery के भी हो सकेगा। ऐसे वाहनों को कुल लागत में battery की जो कीमत होती है 30 से 40 फीसदी होती है। सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय ने आज यहाँ एक बयान में यह जानकारी दी। तो दोस्तों देश में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने एक अहम फैसला लिया है। इसके तहत इलेक्ट्रिक टू व्हीलर और थ्री व्हीलर वाहनों की बिक्री और रजिस्ट्रेशन बिना battery के भी हो सकेगा। ऐसे वाहनों को कुल लागत में battery की कीमत 30 से 40 फीसदी होती है। सरकार के फैसले से इन वाहनों की अपफ्रंट कॉस्ट कम हो जाएगी। सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय ने आज यह जानकारी 12 अगस्त को दी। दोस्तों मंत्रालय का कहना है कि टू व्हीलर और थ्री व्हीलर इलेक्ट्रिक वाहनों की कुल कीमत में battery की जो लागत होती है 30 से 40 परसेंट होती है। मंत्रालय को सिफारिश मिली थी कि battery की लागत को वाहन की लागत से अलग कर दिया जाना चाहिए। इस तरह टू व्हीलर और थ्री व्हीलर इलेक्ट्रिक वाहनों को बाज़ार में बिना battery के बेचा जा सकता है। इससे इनकी अपफ्रंट कॉस्ट कम हो जाएगी और इस तरह दोस्तों OEM या फिर एनर्जी सर्विस प्रोवाइडर अलग से battery दे सकते हैं। तो दोस्तों देश में ई वाहनों को बढ़ावा देने के लिए सरकार कई तरह के प्रोत्साहन दे रही है। पिछले साल केंद्र सरकार ने इलेक्ट्रिक वाहनों पर जीएसटी जो है उसको भी 12 परसेंट से घटाकर 5 परसेंट कर दिया था। सरकार के इस कदम से न सिर्फ ई वाहनों के खरीदार जो है उत्साहित होंगे, बल्कि कंपनियों को भी ज़्यादा से ज़्यादा ई व्हीकल बनाने के लिए बढ़ावा मिलेगा। तो दोस्तों आप battery के बिना ही इलेक्ट्रिक टू व्हीलर और थ्री व्हीलर की जो है बिक्री हो जाएगी और आप उसका रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। तो दोस्तों ट्रांसपोर्ट से जुड़ी और भी न्यूज़ जानने के लिए मेरे चैनल से आप जुड़े रहिए। Transport Adda को सब्सक्राइब कर ले। Thank you for watching and supporting Transport Adda.